मेरे नाम लरीत पॉहांसरमा है और पेपर हैकर मैं आपको स्वागत है जैसा कि आप लोग पता है कि हम लोग प्रस्टियर की जो सैमिस्टर बन की जो पॉलिटिकल साइस है बोलो हम लोग डिसकस कर रहे थे और हम पहले भी देख चुके हैं कि हमारा जो आठ कुछन है वो पहल जैसा कि हम देखेंगे कि हमारे कितना हैं कि हमारे आगर भारत चुझेम क्या कünküस्स वार करें लंग तो रूपम पहले कि है और मिल चुकर यह सारे आई है पहले के आई हुब हैं तो किस नाम से आ सकता है कि भारती ए सदंत्रा अंड्लन में भारत छोड़ sympathy Divine की महत को समझाएं अगर हमारे करेवकर में पेपर में क्या चीजा जया है कि भारती ए सुधनाथा अंड्लन में भáरत छोड़ अंड्लन के महत को दर्स आई गेगर ऐसा आता है तब भी ठीक भारा छोड़ो ऑंडुलन के उतरता यकारण की बतला आई अगर चोड़ो ऑंडुलन के उतरता है संच्छत निवंद लिकाँ अगर हमसे निवंद लेंगने को बोले किसके खोड़ो आंदोलं पूछ ले उपलब दिया तो अस्फलताओं की कारण अगर उसमें क्या पूछ ले पूछ ले और क्या मुंच ले और हम यह अगर हमें प्रूद करते हैं कि भारत के बाइसराय ने भारतिय नेताओं से किया परामर्स को ने वह नहीं के खिलाब कि भारत की तब से गोशना करती इसी करणा क्या हुए कांग्रेश चाहन जांते कि इस वहंत्राइब युर्धिके रें युद्धिक सफ़स्ट करें जो महात्मर्गांदी थे और जो और असासन दे जाएगी और क्या था भारत को सुधनता दी जाएगी यह बात की भोषना करें तो हम भारत के और से भारत के लोग उनका साथ देंगे बिट्टिस सासंद्वारा ऐसा कोई भी असासंद ना दिये जाने पर आठ प्रांटों के कांग्रेश्टी मंति मन्य तुर्ट अपने त्यागपत्य दे दिये ऐसे गोशना जम नहीं हुई कि हम जो आपको जीत के बाद आपको सुधनता दे देंगे तो इससे क्या हुगा कि ज जो उसकी इस्तती और किसकी मित रास्ते उनकी इस्तती क्या हुई जो हमारा युद्ध चल दाता सेगिन बढ़ जो 49 से 45 तक चला 44 तक उसमें क्या हुआ जो मित रास्ते वीटेन उसकी इस्तती कैसी हो गई बहुत जादा बिगड़ गई मतलब यह लोग हाद ने लगे इस का जीद भारतिए राजनीतिक्त धर्राइद के जल्ब करते सारी वह ऊसमें भारत के लोगों ने समर्तन नहीं किया जो बाइसराय ने घोष्णा की ती जर्मनी के खिलाब उसमें भारत के लोगों ने समतर नहीं किया अधा इस फर में प्रदानवंती चर्चिर थे उन्हाँ गती रो दूरर करने के लिए मार्च 1921 में सर इस्टेफर्ट क्रिव्ट को भारत भेजा उन्हों ने क्या किया गती रोbes terug जो दूर था भारत के लोग साम में नहीं हो रहे थे उसी कारण किसे बेजा एक क्रिप्स मिशन बेजा क्रिप्स की अधिक्षिता कौन का रहे थे सर इस्टेपर फोर्ट कब भेजा था उन्हें सब्सक्राइब करने के लिए प्रिधान मंत्री चल्चिल जो थे उन्होंने भार संब्सक्राम का भारत करते ही भाएं फोरा एंशे अन्प ने के लिए सब्सक्राइब कर दो लेका अए थे कितने माखते दो भागते एक था अंतरे मियोजना और दीरकाली के लिए आगज आग है किए हंदर्य ना थी और कौण सीपा करने को तयार नहीं ती हमने बताए तरहा है फ्लिक होने को नहीं प्रेश जिसके कौन थे इसके अज्जेक्ष ते उसके योजना थी उसको कौन भारति हैं जो नेता थे उसको कार करने के लिए यह नहीं थे इसकारां इसने के तिधुलीया बैंक के नाम भाविष की तिती में बुने वाले चेक की संग्या दी गांदी जी ने इसके बताए पॉस्ट डेटि चैग गांदी जी ने इसको बताए कि यह क्या है एक दिवालिया बेंक की नाम का एक भफिस का क्या है बहुत कि तरीका एक बुनाने वाला चेक है इसमें कोई भी धन्रासी आपको नहीं मिलने वाली ठीक है एक ऐसा चेक है जिसमें आपको कोई धन्रासी प्राप नहीं होगी उसी प लिए प्राहनमति चर्चिल यून्होंने क्या बहुता था उसके अस्वलता रही जिस कारण क्या था भारत छोड़ा अंडूलन ता वह स्टार्ट हो गया था इसी के बाद स्टार्ट हुआ था ठीक है कि प्रिस्टन के बाद बहुता हों कि बिल्कूल भी यह नहीं बता गया था कि इसकी बहारत की राजनीतिक दलते उसके साथ बात नहीं बनी इसकारा भारत में और क्या था भारत में भी निरासा का बात हुआ चाहा गया ठीक है यह एन्वाफ किया कि राजनीतिक चाल माते थे जो भारत के राजनीतिक दल थे या जो कॉंग्रेस थी उसने ये पाया कि जो प्रिद्धान्वंती के द्वारा वेजी गई ती कहांगे बिटेंगे जिसका उद्धेश अपने युद्धे सहयोगियों अमेर का आधी को संतोस्ट करना था जिसका क्रिप्समिशन जो था उसका उद्धेश क्या था कि जो उसके बिटेश सरकार भारत को किसी भी कीमत पर छोड़ना नहीं चाहती थी रेजन क्या था ना कि भारत को बिटे सर्कात जो थी बिटे की सर्कात जो थी वो भारत को किसी भी कीमत पर आजाद करने के बारे में सोच digital इनिये खी विल्कूल भी उद्देस ये नहीं था कि हिए आजा जाए उसे भारत वो उसके हाल पर या उसको आजात करके छोड़ दिया जाए ठीक है जैसा कि मौलाना आजात ने लिखा है कि हमारे जो मौलाना आजात है उन्होंने लिखा है कि अनेग राजनीतिक दलोग की साथ लंबी बाताव का एकमात उद्देश भारी विस्र के कि दिनी नहीं है और भारतियों में एकता के आवा तक आव भारत की सता हर्सालनतर नहीं कर सकता कर यह थो साथ लंबी बारता हुई थी उसका एकमात उद्देश यह नहीं था कि फविस्ट को क्या बता जाए वह भारत की क्या नहीं है बासिक प्रति नहीं है और भारतियों में एक्ता क्या है एक लंबी बारता चली थी जो तरसानी के लिए भारत की हिसी कारां ब्रतियुने क्या नहीं कर सकता लुज्स को उसको नहीं सब्सकता की नहीं नहीं है बासिक प्रति नहीं है वारत की लोग देखता नहीं है इस कारण हम आपको आजादी के लिए जो भारत को अस्तनांतर कांग्रिस को नहीं कर सकते हैं अच्छा ऐसे बातावर्ण में भारत बिटेन के संबंदों बार बेप्रीव पढ़ना सुभाविक्रा जब ऐसी बात सामने आई तो क्या था भारत बिटेन के संब जो थे उन पर क्या प्रिभाव पढ़ना तो बहुत लाजमी था कि उन पर प्रिभाव पढ़ेगा किस वात का कि उनके आप संबन बहुत ज़्यादा खट्टे हैं रापिर बने हुए नहीं है हमारा दूसा था था थीग इस समय बंगाल में बहुना आतंका राज था इस समय क्या था बंगाल में मतलब दर्का और आतंका राज्टा सरकार ने वहां सैनिक उद्देश्यों के लिए बहुत से क्यलानों की भूमी पर अधिकार कर लिए सरकार क्या थी जो इंडिया में वाइसराइगे तरह चलाई जाती थी उसने क्या किया भारत की जो किसानों की भूमी भूमी थी उस पर क्या कर लिया अपना अधिकार कर लिया किस के लिए कर लिया सैनिकों के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए ठीक है बहां पर हजारों देसी नावों को नस्ट कर दिया गया जिस से हजारों परवारों की जो जो नाप थी जो सदेसी नाप थी मतलब भारत की लोगों ने बनाई थी उसको नस्ट कर दिया गया जब तो भारत की जो परिवार थे बहुत से परवार थे उनकी रोजी रोटी मतलब डेली का खाना घर्चा वो चला गया उनका जब ऐसे कारण थे जब इनको जो चीन ली गई तो इसका पहां बंगाल की जटनता थी वह वह बटेस सरकार से असन्तों के और हैं का वातासन वान ब्यापत हो गया जब जनता ही जो सासन करता उससे डर जाए 어우 भावीत हो है आपर क्या हlike विध्वा muy हो जाएकल भॉद यूद्व का मुझे देखने थे संकमांई अबार्वार T क्यों रहे साद़ा ब्रमा में भाहात यूद्वारत' क्यों यह चो साथा नो पर जब जापान के द्वारा भारत पर भारत के बर्मा पर तो इस कारण जापान ने जो हमारे इंडियन बर्मा में थे उन पर क्या हुआ बहुत जड़ा अत्याचार की आ इसी कारण जो था तब तक हमारा बर्मा था भारत अलग हो चुगा था और जो वह भारत में भागवा कर आ रहे तो बहुत रहे थे इसी कारण लाल कुछ पता है हमाज लिए देखने भारतिय सर्णार्टी से रोको याद तो हमारे हिदराज कुंजूरू थे उन्होंने क्या कहा है यह भारतिय सर्णार्टी जो थे सर्णार्टियों से ऐसा अपमान जनक विभार किया जा रहा था जैसे कि घटिया जाती से संबंदित हुँ हुआ कर दो को थे अजनक वो जो है अए जो बहुत जादा होगीया और हमारे चौता का जर्णार्टार्टि करते हुआ कि अच्छी नहीं थी क्योंकि अंग्रेज नहीं ने बहुत ज्यादा इंडिया को क्या हुआ उस समय तक रूट चुके थे इसका भारत की क्या थी अच्छी नहीं थी और दूसरा कारण क्या था सासन के पर थी अविश्वास उसके जो परती हमारा प्यवार कैसा था एक बहुत विश्वास बिल्कुल खोड़ चुके हैं हम किस में बेट्यशकार्ग इस समय बस्तिकों के दाम बहुत बढ़ते जा रहे थे क्या हुआ जो बिट्ट सरकार के जो कंट्रॉल में ये चीज़ने वाथ ज्यॉत बढ़्टे जा रहे थे लोगों नोटों से विश्वास उठ अ अविष्वास उत्मनों रहाता है उस समय क्या था मद्याम मतलब जो गरना तो गरी मद जादा धा ती सब्सक्राइब क्या थे प्रेशान और उनका सरकार के प्रति जो क्या था विश्वासरा उत्मों कहते इसलिसॉँ की वावना उत्पन हो लए थी किसके किलाब बीटे सर्कार के एकलाब लाव तो में पांच मारा उसको देख लेते हैं जापानिया करमट बढ़ा कारण है क्या था उस ये वियूदा जापान में इंडिया के इतने अच्छी नहीं ती उपकर समय 아니 में पराजित कर दिया जापान ने अंग्रिजों को कहाँ कहाँ संगापूर मैं रएक है कि तौCr बार्मा है तोम पहुंची आथा तो जापन ने और अंग्रेजों को तीन जगह तो पहले हरा चुका था और चौत ही वारी किसकी इंडिया जो भारत पर होने वाला था इस कारण भारत की लोगों में क्या था जो विट्टे सरकार की उसके खिलाब अविस्वास था उसमें विस्वास नहीं था कि वह हमाई रक्षा कर सकेंगे और अब भारत पर आकमड करने की योजना बना रहा था क्या था जो जापान था वो क्या कर रहा था भारत पर आकमड करने की योजना बना रहा था क्योंकि उसका अगला टार्गेट क्या था अब भारत दीता क्योंकि बरमागे बाद क्या आता है भारत में जापानी आकमड का भारत कि रक्षा करने में असमरत है साथ ही उनका उमत यह था जो क्या था भारत में जो गांडीजी ते और चांग्रेश और जो भारत के लोग थे उने पूरा विस्वास्ता की जो प्रटे सपरकार वह हमायी भारत से चले जाए कि भारत नहीं करेंगे नहीं करें कि इसे उसे तो अगर भारत से अंग्रेज चले जाए अगर मैं तुर संबन में अपने ये पत्र भान कि भारत की लिए उसके पध़िणाम कुछ भी पेस्ट सब्राइब की मत Ми a है कि भारत कीरता है वो क्या है अगर इंगलेंद अगर टाइम पर छोड़ देती है भारत भारत को पटायम पर ठीज चला जाता है तो भारत को भारत की जो हो सकते हैं कुछ पढ़ना कुछ भी हूँ लेकिन भारत की जो अभी हाला आज की हालत है उसमें यह है कि भारत को भारत को भारत को बिटेच सोड़ कर चले जाएं तो हो सकता है कि हमारी जापान से जो है युद्ध टल जाए ठीक है इनका सीदा-सीदा यही कहना था जो नहीं किस सब लोग निरास थे उस समय भारत में इतने भी थे सरकार के खिलाब अविस्त्यास बार्य आफ़ीका अंटोलिन कहलो होई कि क्रिप्स में संता वो भी फेल हो गया उपर से इंडिया ने क्या होगा भारत छोड़ों भी शुरू कर दिया गया ठीक है गांदी जी ने कहा कि कांग्रेस अब किसी भी ऐसे स्थिति को सुईकार नहीं कर सकती जैसे भारत को विदेशी सक्ति के सामने दास की रूप में काम करन पड़े तो ऐसा कोई काम अब इंडिया वाले लोग नहीं करें और उन्हें क्या किया भारत छोड़ों अंडोलन्द शुरू करते हैं ठीक है कि 14 जुलाई उन्यस्तों प्रदा प्रिस्टाफ बर्दा क्या है एक जगा का नाम है ठीक है तो 14 जुलाई प्रदा में प्रिस्ताफ में कांगिस की बैठए पर रखा और उसमें भारत छोड़ों इस ने किया गया बदाव में कहा गया लिए तता नाजीबाद तता दूसे प्रिकार के सामराजबादी और एक रास्ट पर दूसे रास्ट के की आकमड एक राशपर दूसरे के द करनेके लिए आवश्चा है तो क्या था है भारत के लिए उपायोगी है बलकि यह क्या है तुर संसार की इप्रस्थाप जो रखा गया उसमें क्या कर गया कभी सब्सक्राइब है कि युद्ध संबंदी कारियों में बादा पहुंचाना नहीं है जो भारत की बर्दा प्रिस्ताब था उसका उद्ध्यस क्या था उसका उद्ध्यस यह नहीं है कि हम बादा पहुंचाने का कोई भी हमारा उद्धिस नहीं है इसका यह भी मतलब नहीं है कि समझ संग्रेज भारत से भारत को छोड़कर चले जाएं वरन इसका अर्थ के वल इतना है कि भारत में प्रिटिस सासन का अंत सी काली नहीं हो तो गांदी जी का कहना था कि बज़ता इस बदाइ जो प्रिस्ताप्ता उसमें गया नहीं है कि भारत विटार्ण है और जो मित्रास से उनके कालियों में बादओ पहुंचाएं यह उनका कारण नहीं है और ना ही नहीं कि विटेस जितने सारे लोग है वो भारत को छोड़कर चले जाएं उनका बस यही कहना था कि वह क्या है कि वो क्या करें भारत को सासन है उसको सीगर किसका के लोगों में उनका सथान नहीं छोडी कि पॉंसी सरकान ने का सत्ता नहीं छोडी तू कोंगरेस अपनी समस्त अहिंसा अतวก सकति का प्रयोग करने के लिए बात दोगी जहां तक अभी तक अहिंसा के गांदी जी खिलाब थे वहीं पर यहां पर गांदी जी ने भी ये बात बोली ती कि कांग्रेश क्या है अपनी समझ अहिंसा प्रयोग सकति का प्रयोग क्या होगा अगर भारत को अगर आजात नहीं कर सब्सक्राइब करने के लिए तयार है कि बद्धा प्रस्ताब के तुरंट बाद आंडोलन की घोसना नहीं की गई इसके लिए सामिते प्रस्ताइब करने का प्रत्न की गई भारत बहुत जांडोलन के प्रत्ती जागरोग और इससी बंनोबली में और जाग्रिदी लिए कॉंसा सुना जए ती इस सब्स ने कहा हम आथ के साथ कहलने जा रहे हैं मतलब क्या था तिलक दिवस मनाया था एक अगस 1942 को उसी दिन पंडे जवालाल नहरू जिसकी रूप प्रेका किस ने तैयार की थी भारा छोड़ आंदोलें की रूप प्रेका तैयार करने वाले कौन थी पंडे जवालाल नहरू आइडिया किसका था गांदी जी का रूप प् तरवाल का तलवार है उसका प्रियोग करने जा रहे हैं जिसकी चोट उल्ती हमारी उपर भी पढ़ सकती है क्या था दुधारी तलवार मतलब हो सकता है कि अंग्रेजों को हाता को या हो सकता है यह हमें भी घात या हमें भी नुकसान पहुंचाए परनतु यह मजबूर है क्योंकि भिठानता ऐसे मिल नहीं है क्या सकते हैं थिंधान को सब्सक्राइए डॉकटर गोली कोली करने लिए तैयार होना चाहिए जो हमारे क goods जो हमारी कौन थे को राएंथ उन्हों ने बताया थे कि जो विचार रख Vienna को इस बार भोली खाने को भी तयार है और जो है तोप को का भी सामना करने को हम बिलकुल तयार हैं इसी प्राइब उन्हें उन्हीं है इसा धनीा। की नहीं मारे बतायितने उन्हें तो यह वख तका पहत कोछल देने की तयारी तयारी कर लीती उस inclined को चलने की पूरी तयारी कर लिती अ कुछ परदेखते हैं हमेरा क्रिस्थाप यह था पहाद अंडोलन कर आए अगर्स 123 को बंबई में अकिल भारत कर्व कमेटी का अधिवेशन प्यारबब और इसांतर में je इस अधिवेशन में सर्व सम्मति को पास गया गया मैं बारत में बिटिटेश शासनद का तुरंत हो जाना चाहिए सब्सक्राइब जिसका प्रभाब जिससे की भारत के लिए बहुत ज्यादा हितकर होगा ठीक है हारत के लोग खुदी अपनी रक्षा कर लेंगे एड़िक बिटेंस सर्कार ऐसा कर ने में अनाकानी करेंगी अगर बिटेंस सरकार जो है वह अगर अनाकानी करेंगी ऐसा करने में भारत को सुदंता देने आना का नि करेंगे तो भान जो कॉंग्रेस है इसा करने को कभी तयार नहीं होगी उसे पता ता कि बिट्टे सरकार जो बिटेन की सरकार वह वैसा भारत को आजादी देने का कभी नहीं सोचेगी ठीक है अता उसने गांधीजी के नेतवत में चलाने का निश्या किया और इसकी रूप रहा खोर्ड़ों और इसकी रूप तयार करने को दी गई थी पंडे जवालला नहहीं रूपो ठीक है। अभी आंडोलन शुरू करने की तिती गोसा नहीं की गई। जो अधिवेशन था मुंबई का अधिवेशन उसमें आठ अगस्त को गुए था उसमें अभी तिती गोसा नहीं होती ये कब से भारत का बहुतर है। स्वरुगों कि गांधी जी जन आंदूलन प्लाव करने से पहले एक बार सरकार से समझोता करना चाहते थे कि एक बार पिते इस सरकार से क्या करें समझौता करने गांदी जीने इस कारे संति के सामने अपने भासट में अपने में युरी जो मैं आफ इक दिनों तक पृतिकशा नहीं कर सकता मैं जो गांधीजी ने क्या बोला तक हाँ कि मैं अब सुतनता के आने की अधिक दिनों था पितिक्च्छा बंदा इंतियार मैं नहीं कर सकता मैं जिन्ना साथ के हिदय परिवतन की रहा भी नहीं देख सकता यह मेरे जीवन का अंतिम संगर से उन्होंने बताई ती भारत छोड़ो अंडोलन जो है वो मेरे जीवन का अंतिम और आखरी संगर्स है ठीक है मैं इसके बाद अब और प्रितिक्षा भारत के आजाद होने की नहीं कर सकता है कि इस प्रेकार गांदी जी ने देष्वास्यों को संग लिए ललका रहे और खरोया मरू का नारा दिय Wikipedia क्या हुआ इस कारव उन्होंने बताइब कि यह मेरी त्रह यह मेरा आखरी और मेरे जिवन का आखरी अंतिम संगर्स देसे बारत के लिये लल्कार और एक नारा दिया कर या मरो नें आकले संग्र साथ ह्रसा करो या मरोत तो हमें यह नहीं करो या मरो का नारा कौन से उसमें दिया गया था यह किसाителя में राषा छोड़ में और किस strip में दिया गया था गाण्ध के लिज्या है के इस जो गुवाद हरो उसके स्टार्टिंग कैसे होई ती और साउसन दार्ण मतला उसको कैसे दवाए गया इसमें अधिक मॉंबई का अधिबेशन जो गए था आर्ट अदिसक्ट उन्जेस को उसमें प्रिस्टा पास हो गया था कि अब अन्डोलन का साटिंग की जाए और करो और करो या मरो का नार हैं और 9 आन्डोलोंगी रूप रवी तो यह टीयार की ती यह म livro रूप नवान चाहते तें भाई'M till कि यह पर से नहीं मिले और उपर से गांदी जी को नौगस 1921 सरकार यानि कि भारत में जो बाइसराय थे उनके द्वारा बंदी बना लगया गया और बनाकर कहां रखा गया था उनको आगा कहां पहले समय आई तो लिख भी सकते हैं कि बन दी बना लिया गया था उन्हें पूस रोज नीन आई डूगो एससा समय जंता भी कुछ ना एसे अगर एससे समय में क्या था चंटा गोई कुछ समय नहीं आग ता क्यों कोई स्टाट करने वाला भी कोई नहीं, तो जितने बड़े-बड़े जो लीडर थे, उन सब को क्या था, गरफ़तार के लिया ग्या था, य blender की जरूदती उसको lead करने वाला भी अब इस समें तक कोई नहीं वर चाता, भारत की जनता थी बहुत ज्यादा फिर्मित थी उसे कोई समिझ में नहीं आ रहा था रास्टिये नेताओं के बंदी बनाई जाने और सरकार की दमनीती ने जनता में विद्धो की भावना उत्पन कर दी जो बड़े-बड़े नेता थे उनको गरफ्थार करने और जो दमनीती ती जिस दमनीती किसकी जो भारत की जनता में एक अक्रोस उत्पन कर दिया विद्धो के खिलाब विद्धो करने के लिए जग़-जग़ उपर सरकार नीती के विरोध में जोबे लगहाए वू किस जनता के दौरा कि पटे सरकार के खिलाव पिए गया ठीक है जनता ने अंग्छे भारत छोड़ो का नहरा लगा यह सही क्या हुआ भारत छोड़ों का नारा जनता के द्वारा इस्टार्ट कर दिया गए कब से 9 अगस्ट के बाद से इस परकाल हजारों लोग आंदोलन में कूट पड़े और इसी के बाद क्या भारत की जनता में जो आगरोस था वो बहुत ज्यादा फूट चुका था और इसके बाद बहुत स अब भारत के लोगों पर लाटिया बर्साइग और जो सवाय थी उनको भंकर दिया गया अनेक इस्थानों पर गोली चलाए गए जो बिटे सरकारती और भारत तो कि उसके दौरा भारत के लोगों पर आनेकों स्थान पर अनेको इस्थान टिया गया इससमाचार पत्त थे उनको का की दिया उनको सबanswer एक समय के लिए बंद कर दिया गया और जो भारत की इस्तिरिया थी उनके साथ भी अपमानित बेवार किया गया थी अपमानित किया गया उनको भी सरकार ने कॉंग्रिस को अभहद संगृतन घोसित कर दिया एक बार फिर से कर दिया गया किसमें भाराट छोड़ो आंडोलन में का लवाट की चैना मजबूर कर दिया पर filosण ने कि संगर्स करने के लिए अनियक इस्थानों पर इंसाथ में गतनाय हुई बहुत से इस्थानत यहां पर क्या हुआ हिंर आग जनी वगएरा बहुत से रिसान होगा दी गई गई रेलवे जो थे और जो पुलिस रिस्टिरसन थे उनमें क्या हुआ भारत के लोगों द्वारा आग लगा दी बहुत सी जगां पर बिटेश्षासन का अंत हो गया इस कारणी बहुत सी जगाति में उन पर क्या हुआ था भारत के द्वारा प्रिटे सासन का जो था उसका अंत कर दिया और उस जगह पर क्या हुआ भारत के लोगों का सासन सुद्ध हो गया मतला स्टाट हो गया ठीक है आंडूलन नगरों तक ही नहीं रागाउं तक फैल गया यहां जो था भाराच छोड़ो आंडूलन केवल सहरों तक ही सीमित नहीं था यह आंडोलन जो था गाउं तक फैल चुका था ठीज है प्रदू सरकार के कर्थोर दमन ने आंडोलन को बुरी तरह कुचल दिया जो आंडोलन चल आता उसमें जो भारत जो सरकार की दमन नीती थी जो दमन चक्र था उसने भारत के लोगों का जो भारत जेल में बनते गांदी जी बगएरा और जो बड़े बड़े नेता थे उसे उन्हें पहले ही जा था विटे सरकान ने क्रेद कर लिया था और लोगों जो भारती लोग ते उन पर गोलिया वर्चाई गई महिलां को अपमानित कर दिया गया और सवाइब भंग कर दिए इस ख तर्डौ我 के काराण सरकार की क दमन नींती से क्या मतलब इसे उन रंक को खतम भथ है और या अचे सरकान ने तुन ने मतलब ज्था अंडौलक से क्या है भत ज्यादा वहत ज्था से क्या कि क्या भारत ने आं डोलं को समाप्ट कर दिया स्रमपूर्त देर सेयल कोसर पुलिस और सेना एक सब्सक्राइब इसकां पुलिसमें और क्या दिए पुलिस पुलिस ने गवड़ा गई जिसका अस्वल्ता के जो मुक्र कारण रहे भारत की छोड़ आंडुलन की अस्वल्ता के दूसा हमाला कारण देख लेते हैं यह हमाला दूसा कारण है वो नेत्वत का आबाब नेत्वत को आप आप क्या था अंडोलान में जनता को उच्छद नेत्वत को नहीं ना था चोटी के समस्त नेताओं को आंडोलन शुरू होने से पहले ही बंदी बना लिया गया था जैसा कि हम लोगवने ऊपर पढ़ा था कि जो चोटी मतलब जो बहुत उंचे नेता थे जो अचराइंगा गाता है लोग को ही जेलreten डाल दिया गया बहारत में जो क्या था नित्वत का अभाब ता नित्वत करने वाला कोई बड़ा नेता उस समय नहीं था ठीया आंडोलन का हिनसात्मक रूप आंडोलन का हिनसात्मक रूट धानगनना जैसा कि देखने को बिलता है कि इसमें इस्टेशन पर आग लगा दी रेलवे इस्टेशन जला दिये गए पुलिस इस्टेशन जला दिये गए तो इस अंडूलन में हिंसात्मक बहुत जाता हुई थी इस कारण भी क्या था यह अंडूलन अस्वल जाता है गांदी जी अंडूलन को रूप देना चाहते थे लेकिन नित्यक्त के आभाब में हिंसात्मक हो गया है गांदी ची हमें साथा यह क्या चांदे थे कि अंडूलन को चला जाए लेकिन यह क्या हुआ यह अंडूलन किस एसमा बतल गया है इसका प्रिमुक कारण है इनसात्मक कान्ती के लिए जनता पुरी तरह से तया नहीं थी, इनसात्मक कान्ती जो थी उसे करने के लिए जनता पुरी तरह से भारत की तया नहीं थी, उसके पास अस्तसस्तों का आभापता, इनसात्मक कारवाई भी हुई लेकिन इतनी जनता तया नहीं थी भारत की, कि उस उसके पास कमी थी कि हम चौदा कारण देख लेते हैं कि अधर गार्टा असमिक अंडोलन लब इसका कोई एक तुम सही टाइम नहीं किया गया था कि इस टेर से इसको इस्टार्ट किया जाएगा सब्सक्राइब किया था इसका करना असमिक अंडोलन लब इसके इसके जो परणाम थे अच्छे होते वह समय कांग्रेस के साथ देश के अन्य सक्तियां भी साथ देती हैं उसके साथ में देश की अन्य सक्तियां मतलब अन्य जो उस समय किसका साथ देते इस आंडोलन में उनका साथ देते लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि आंडोलन कविश्टार्ट हुआ आंडोलन को स्टार्ट करने का बहुत अच्छा समय है और उन्होंने इसका आगरे बार बार गांदीजी से और कांग्रेस के निताव से बार बार आगरे भी किया गया था कि इस समय नितार्ट में यह बहुत सई समय है जब इसको अंडोलन को स्टार्टिंग यह दाए लेकिन इसका असमिक समय होने के रिया इसका कोई अच्छा समय नहीं होने के कारण यह क्या हुआ अस्वर हुआ कि अंडोलन के महत को देख लेते हैं कि अंडोलन का महत कि इस अंडोलन से हमें क्या-क्या फाइदा हुए तो इनके महत के बारे में देख लेते हैं अपने मूल उद्यस को प्राप्त करने में अस्वर ला ने भारत की जनता में अपूर्व जागरती उत्पन कर दी मतलब देश की स्वधनता के लिए उसमें क्या हुआ जिग्यासा उत्पन कर दी जिसके पारण सरूब अंगडियुका भारत में लंबे समय समय करना असंवभ हो गया जिस कारण से लाहां में पुट्रिश शासन का भारत में जो सासन करना है वह बहुत जादा मुर्ष के लोग या क्योंकि भारत के लोगों के अंदर अपने सुधनता के परदी जिग्या सा उत्मन हो गई जागरती उत्मन हो गई प्रता में अपने सब्सक्राइब अंदर नियुका अंधोलन के कारण जनता में सरकार का सामना करने का साहस मिला और सकती में अत्याति व्रद्धी वई क्या हुआ सक्ति में ब्रद्धी हुई और जो प्रिटिस सासन था उसके किलाब खड़े होने का साहस क्या हुआ जनता में उत्पन हो गया कि उसी कंद में इस देटैन उन्हें उन्हें बता हैं कि इस व जो था उसके परनाम सी अधीराग की पुराणी मांग सरब्दा समापत होगे ठीक है और उसके साहसा पूर तो नहीं किया सकते इसी ँद्रत के द्वारा इसे ऑं दोलन आंडूलन के द्वाराराई जो सुराज की मांग का अत्यादिक ब़रियता दी गई और अंग्री जी साहन को घ्रार्ट हुआ जाने के कारण जो अंग्री जी सेहना ती याप बिट्रिस सरकार थी उसको एक और धक्का लग गया यह आंदोलन इस ड्रस्टी से भी महत्मूर्ट था कि इसमें विदेशों में भारती पक्ष को पिरवल बनाए यह इस आंदोलन के बाद भारत का जो पक्ष था वो विदेश में मतलब जो दूसरे देश से मित राष्ट को छोड़कर उन देशों मैं भारत का जो इस्टेंड था मलब भारतका जो पक्ष था वह क्या हूगया फिरवल मतलब मजबूत मजीध् updating तोर पर रखा गया अमेद्का चीन और चीन और बह्रतली यह असंतुस्त ही है उसके बारे में लोगों को दूसरे देशों को पता चल सका किसके दौरा भारत छोड़ो आंडोलन के दौरा यही इसी दौरा यह संबभ हो सका इन सबसे अंग्रेजों पर भारत को स्वतंत करने के लिए दवा पड़ा जब ऐसा दूसरे देशों को इस वारे में पता चला तो इस कारण क्या था कि बिटे सरकार कर भारत को आजात करने का क्या हुआ प्रेशर बनने लगा मतलब प्रभाव पढ़ने लगा कि वो इससे क्या करें आजात करें इस प्रेकार भारा छोड़ो आंडोलन ने भारतिय स्वतनत्ता की प्रस्टमूमी तैयार की, इस कारण क्या था, देखा जाये तो भारा छोड़ो आंडोलन एक रूप में तो अस्वल रहा था, लेकिन दूसरे रूप में देखा जाया तो इसके प्रभाव क्या थे, बहुत सा उसका मुझे अवेश्य गर्व है क्या था पंडे जवाला नहरू ने बताए कि जो कुछ विया उसका मुझे क्या है बहुत जादा गर्व है कि भारत को आजाद होना है दूसरे देशों को भी इसके बारे में पता चल गया कि भारत की जो लोग है वो बिटिस सासन से उस नहीं है तो यह था हमारा भारत छोड़ा अंडोलन और यहां पर हमारा जो है क्या है यूनिट जो सेकेंट है वो समाप्त होती है इसके बार हमारी यूनिट थर्डे स्टार्ट हो जाएगी तो उम्मीद आपको यह कुश्चन समझ आया होगा और अगर यह आपको अच्छा लगे तो हमारी चैनल को लाइब और सब्सक्राइब भी कर लें थैंक यू